Hello friends friends last video में हमने बात करा था मेथड ओवरराइडिंग कॉन्सेप्ट के बारे में और हमने देखा था कि हम कैसे सुपर क्लास के मेथड को अपने सब क्लास में ओवरराइड कर सकते हैं। और साथ साथ हमने ये भी देखा था कि वहाँ पर अपकास्टिंग और डाउनकास्टिंग का क्या रोल है। आज जो हमारा टॉपिक है वो है, हम देखना चाहते हैं कि जब हम मेथड को ओवरराइड करते हैं तो उसका फ़ायदा क्या, बेनिफिट क्या, एडवांटेज क्या है। अगर हम मेथड को ओवरराइड करें तो उसका एडवांटेज क्या है। तो इसको एक एग्जाम्पल के थ्रू हम लोग समझने की कोशिश करते हैं advantage of method overriding. Suppose यहाँ पर हम एक प्रोग्राम डेवलप करना चाहते हैं जहाँ पर हम ये जहाँ पर हम ये बताना चाहते हैं या डिफाइन करना चाहते हैं कि जो मेरा एनिमल्स है वो किस कैटेगरी का एनिमल है, वो वेज कैटेगरी का एनिमल है या फिर वो नॉन वेज कैटेगरी का एनिमल है। तो जैसे मैंने यहाँ पर एक क्लास एनिमल लिया और सपोज यहाँ पर मैंने एक मेथड ले लिया वॉइड it. अब अगर आप ध्यान से देखो ये जो वॉइड it method है इसमें ये पता नहीं चल रहा है, ये पता नहीं चल रहा है कि ये एनिमल जो है वो वेज टाइप है या नॉन वेज टाइप है। क्यों पता नहीं चल रहा है? क्योंकि वो जेनरिक क्लास है। अब एनिमल में लायन भी हो सकता है, एनिमल में रैबिट भी हो सकता है, एनिमल में हॉर्स भी हो सकता है, एनिमल में डॉग भी हो सकता है। तो ये पता नहीं चल रहा है कि एनिमल जो है वो वेज कैटेगरी से बिलोंग कर रहा है या नॉन वेज कैटेगरी से बिलोंग कर रहा है। तो हम क्या लिख सकते हैं यहाँ पर, हम यहाँ पर डिफाइन कर सकते हैं system dot out dot println, system dot out dot println I can't say, I can't say. तो यहाँ पर I can't say whether I am a veg type और नॉन वेज टाइप। अब सपोज इसी को, इसी मेथड को अगर हम ओवरराइड करें, यहाँ पर अगर आपको याद होगा मैंने लास्ट एग्जांपल में लायन लिया था ना, तो यहाँ पर अगर हम लिखे क्लास लायन एक्सटेंड्स एनिमल और इस मेथड को ओवरराइड किए वॉइड it, same method को मैंने यहाँ पे ओवरराइड किया और यहाँ पर मैं क्या लिख रहा हूं, यहाँ पर मैंने लिख दिया non veg type, non veg type. तो ये क्या स्पेसिफाई कर रहा है, अगर आप ध्यान से देखो ये लायन क्लास क्या स्पेसिफाई कर रहा है, ये स्पेसिफाई कर रहा है कि ये एक नॉन वेज टाइप है, ये एक नॉन वेज टाइप है। उसी तरीके से, उसी तरीके से सपोज हम यहाँ पर एक और क्लास डिफाइन करना चाह रहे हैं, तो यहाँ पर सपोज मैंने एक और क्लास डिफाइन करा, suppose class horse, class horse extends animal, और यहाँ पर भी मैंने मेथड को ओवरराइड करा है वॉइड it. अब ये हॉर्स क्लास क्या बता रहा है, हॉर्स क्लास बता रहा है कि हॉर्स एक वेज टाइप एनिमल है, ये एक वेज टाइप एनिमल है।
veg type. तो अगर इस एग्जाम्पल को आप ध्यान से देखो तो यहाँ पर हर एक क्लास क्या स्पेसिफाई कर रहा है, वो अपने बिहेवियर को स्पेसिफाई कर रहा है। जैसे लायन बता रहा है कि मैं एक नॉन वेज टाइप एनिमल हूं, उसी तरीके से हॉर्स बता रहा है कि मैं एक वेज टाइप एनिमल हूं। अगर मैंने यहाँ पे कुछ और क्लासेस डिजाइन करे तो वो भी अपने स्पेसिफिक बिहेवियर के बारे में बताएगा। जैसे अगर सपोज मैंने रैबिट करा या मैंने किसी और एनिमल को यहाँ पर ओवरराइड करा, उसके एक मेथड को ओवरराइड करा, तो उसके स्पेसिफिक बिहेवियर को बता रहा है। इसी को हम लोग क्या बोल रहे हैं, इसी को हम लोग बोल रहे हैं each class is specifying its own behaviour, that is the advantage of method overriding. इसको दूसरे एग्जांपल से भी समझा जा सकता है। सपोज यहाँ पर एक और हम एक सेकेंड एग्जांपल के थ्रू अगर हम समझाएं तो सपोज यहाँ पर मैंने एक क्लास ले लिया, suppose Reserve Bank of India. अब रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ये क्या प्रोवाइड करती है, ये बैंक को इंस्ट्रक्शंस देती है कि आपको लोन प्रोवाइड करना है। सपोज ऐसा कोई एक एप्लीकेशन हम डेवलप कर रहे हैं, तो यहां पर मैंने क्या लिखा, system dot out dot println and इसके बॉडी में मैंने लिखा bank should provide loan, bank should provide loan, bank should provide loan. तो आरबीआई एक इंस्ट्रक्शंस दे रही है बैंक को कि बैंक शुड प्रोवाइड लोन, ठीक है। यहां पर लोन मेथड को हमने क्लोज करा, क्लास क्लोज करा। यहां पर मेरे पास एक दूसरा क्लास है, suppose State Bank of India, extends what, extends loan, extends RBI. और यहां पर हम क्या करेंगे, यहां पर हम इसी लोन मेथड को ओवरराइड करेंगे। वाइड लोन मेथड को मैंने ओवरराइड करा, system dot out dot println. Suppose ये एसबीआई अपने बिहेवियर के बारे में बता रही है कि मैं 9.2% में लोन को प्रोवाइड करता हूं। अब इसी तरीके से अगर आप सोचो कि और सारे जितने भी बैंक्स हैं वो भी आरबीआई को एक्सटेंड कर रही है और लोन मेथड को ओवरराइड कर रही है और अपने स्पेसिफिक बिहेवियर के बारे में बता रही है कि मैं इतने परसेंट पे लोन प्रोवाइड करता हूं, मैं इतने परसेंट पे लोन प्रोवाइड करता हूं। तो अल्टीमेटली जो बेनिफिट हुआ वो क्या हुआ, each class is specifying its specific behavior. That is the advantage of method overriding. That is the advantage of method overriding. अब इसको अगर एक प्रोग्राम के थ्रू हम समझने की कोशिश करें तो सपोज यहां पर राइट क्लिक ऑन एसआरसी, मैंने लाइन वाला प्रोग्राम ऑलरेडी कॉपी किया हुआ है तो उसी चीज को मैं यहाँ पे पेस्ट करूंगा। सपोज यहाँ पर मैंने एक पैकेज ले लिया com dot Ravi dot override और फिनिश करा, right click, new class, method overriding.
ये मेरा बिजनेस लॉजिक क्लास है, तो यहाँ पर मैंने एक मेन मेथड डिफाइन कर लिया। This is the business logic class, sorry this is the executable logic class sir. यहाँ पर मैंने मेन मेथड डिफाइन किया, ये मेरा एग्जीक्यूटेबल लॉजिक क्लास। अब हमारा जो बिजनेस लॉजिक क्लास है उसे मैंने ऑलरेडी कॉपी किया हुआ है, तो इसे मैंने पेस्ट कर दिया बिजनेस लॉजिक क्लास को। Class animal void it system dot out dot println I can't say, class lion extends animal void it system dot out dot println non veg type. और मेरा एग्जीक्यूटेबल लॉजिक क्लास से हम इसको प्रोग्राम को कंपाइल और रन करना चाह रहे हैं। जरा ध्यान से देखेंगे हम कि अपकास्टिंग और डाउनकास्टिंग का क्या रोल है यहाँ पे। तो यहाँ पे सपोज मैंने क्या किया, यहाँ पे मैंने animal A is equal to new lion लिखा। Is it possible? अगर हम लिखते हैं animal A is equal to new lion, आप देखो यहाँ पर कोई भी कंपाइलेशन एरर नहीं आ रहा है। तो animal A is equal to new lion, it is a valid statement. इसी को हम लोग क्या बोल रहे हैं, इसको हम लोग बोल रहे हैं अपकास्टिंग। अपकास्टिंग। अब अगर हम इसको कमेंट करें और हम यहां पे लिखना चाहें lion, lion L is equal to new animal, तो ये क्या कहलाएगा, ये डाउन कास्टिंग। पीछे पिछले वीडियो में मैंने बात करा हुआ है। ये क्या कहलाएगा, ये कहलाएगा डाउन कास्टिंग। तो down casting by default possible है या नहीं? बाय डिफॉल्ट ये पॉसिबल नहीं है। अगर आप ध्यान से देखो तो down casting by default possible नहीं है, आप कंपाइलेशन एरर आपको मिल रहा है, क्योंकि animal is a bigger type, lion is a smaller type. एक बिगर टाइप को आप स्मॉलर टाइप पर डायरेक्टली असाइन करना चाह रहे हो, जो कि पॉसिबल नहीं है। तो अभी अगर हम इसे पॉसिबल करना चाहें तो क्या कर सकते हैं, यहां पर मुझे फोर्सली इसे किस में कन्वर्ट करना होगा, लायन में कन्वर्ट करना होगा। ये देखिए, now it is a possible. आप इसे फोर्सली कन्वर्ट कर दिए लायन में एक्सप्लिसिट टाइप कास्टिंग के हेल्प से, और मैंने क्या किया, एल डॉट सपोज यहां से it method को कॉल करा। अब जैसे मैंने कॉल करा, मैंने पिछले वीडियो में क्या बताया था आपसे कि ये java dot lang dot class cast exception generate करेगा। ये देखिए, exception in thread main java dot lang dot class cast exception. तो डाउन कास्टिंग के थ्रू हम अगर मेथड को कॉल भी करें तो down casting is not possible, ये क्लास कास्ट एक्सेप्शन देगा। अब animal A is equal to new lion, this is upcasting. अब अपकास्टिंग के थ्रू अगर हम मेथड को कॉल करें ए डॉट it, तो फिर क्या होगा? अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखो तो ऑब्जेक्ट जो बन रहा है वो लायन का बन रहा है और रेफरेंस जो है वो एनिमल का है। बहुत ध्यान से देखिए, ऑब्जेक्ट जो बन रहा है वो लायन का बन रहा है और रेफरेंस जो है एनिमल का है। तो जैसे ही आप कास्टिंग के थ्रू आप कोई मेथड को कॉल करते हो तो सबसे पहले वो एनिमल क्लास यानी रेफरेंस, सुपर क्लास के रेफरेंस में जाके चेक करेगा कि मेथड इज अवेलेबल और नॉट. तो यहां पर it method available है या नहीं, यहां पर it method का अवेलेबल होना कंपलसरी है क्योंकि रेफरेंस आपने एनिमल क्लास का बनाया है।
अब आउटपुट के लिए आउटपुट के लिए आपको ये चेक करना होगा कि मेथड ओवररिडन है या मेथड ओवररिडन नहीं है। अगर मेथड ओवररिडन है तो आपको क्या आउटपुट मिलेगा? आपको आउटपुट मिलेगा नॉन वेज टाइप। अगर मेथड ओवररिडन नहीं है तो आपको क्या आउटपुट मिलेगा? आपको आउटपुट मिलेगा I can't say. Let me run this. तो इस केस में आपको क्या आउटपुट मिलेगा? नॉन वेज टाइप, क्योंकि आपका मेथड ओवररिडन है, non veg type. Let suppose method overridden नहीं हो, सपोज यहां मैंने लिख दिया इट वन, अब तो मेथड ओवररिडन नहीं है, ये इट है और ये इट वन है, ये ओवररिडन मेथड नहीं है, तो इस केस में आपको क्या आउटपुट मिलेगा? I can't say, क्योंकि मेथड ओवररिडन नहीं है, I can't say. तो बहुत ही सिंपल है। अप कास्टिंग के थ्रू जब भी आप कोई मेथड को कॉल करते हो, सबसे पहले वो सुपर क्लास, क्योंकि आपने रेफरेंस एनिमल क्लास का बनाया, तो सबसे पहले वो सुपर क्लास में जाके चेक करेगा मेथड अवेलेबल है या नहीं। अगर मेथड अवेलेबल नहीं है तो आपको कंपाइलेशन एरर मिलेगा। अगर मेथड अवेलेबल नहीं है तो आपको कंपाइलेशन एरर मिलेगा। जैसे अगर आपने यहाँ पे इट वन लिखा, इवन आप ऑब्जेक्ट क्रिएट कर रहे हो, आप ऑब्जेक्ट क्रिएट कर रहे हो लायन का, पर लुक एट यहाँ पर आपको एरर मिल रहा है, क्योंकि आप कास्टिंग के थ्रू जब भी आप कोई मेथड कॉल करते हो that must be present in the super class, क्योंकि उसका रेफरेंस बन रहा है। उसके बाद आउटपुट के लिए आप चेक करोगे कि मेथड ओवररिडन है या नहीं। अगर मेथड ओवररिडन है तो सब क्लास का आउटपुट आएगा, अगर मेथड ओवररिडन नहीं है तो सुपर क्लास का आउटपुट आएगा। अब यहां पर अगर एक छोटा सा चीज आप फिर से ध्यान से देखो तो animal A is equal to new lion, और यहाँ पे जो हम डायनेमिकली मेथड को डिस्पैच कर रहे हैं, यहाँ पे कंपाइलर को कुछ भी पता नहीं चल रहा है कि कौन सा मेथड कॉल होगा, एनिमल का कॉल होगा या इट का कॉल होगा। At run time this animal में, एट रन टाइम इस एनिमल में हम लायन का ऑब्जेक्ट असाइन कर रहे हैं, इसलिए लायन का मेथड कॉल हो रहा है। सपोज यहां पर एक और क्लास मैंने ले लिया, इसी को मैंने कॉपी कर लिया, सपोज यहां पे मैंने लिख दिया क्लास हॉर्स, एक्सटेंड्स एनिमल, और यहां पे ये क्या हो गया, वेज टाइप। अब depending upon the class type, depending upon the class type, तो यहां पर मैंने क्या क्लास पास करा, लायन। अब सपोज यहां पर मैंने क्या क्लास पास कर दिया, horse. This is called dynamic method dispatch. So depending upon the class type ये उस मेथड को कॉल करेगा। तो अभी कौन सा मेथड कॉल होगा, वेज टाइप, वेज टाइप। तो यहां पर आपने कौन से क्लास को पास करा, हॉर्स क्लास को पास करा है और एनिमल में आपने असाइन करा है। हॉर्स सब क्लास है, एनिमल सुपर क्लास है। तो I hope आपको ये वीडियो समझ में आया होगा और ये प्रोग्राम भी समझ में आया होगा। नेक्स्ट वीडियो में फिर हम और मेथड ओवरराइडिंग के कॉन्सेप्ट के बारे में बात करेंगे। आज के लिए इतना ही, थैंक you.